नमस्कार दोस्तों, मेरे यूट्यूब चैनल में एक बार फिर से आप सभी का मैं बहुत बहुत स्वागत करता हूं। एक सवाल जो मुझसे बार बार पूछा गया है, लेकिन एक बार फिर से आगरा से जावेद इसे पूछ रहे हैं। जावेद का सवाल यह है कि जब वो नींद में रहते हैं या रात में जब उनकी आंख खुलती है तो उन्हें अच्छा इरेक्शन रहता है। जब वो सुबह सो के उठते हैं उस समय भी उन्हें अच्छा इरेक्शन रहता है, और जब वो नींद में रात में जब उनकी आंख खुलती है उस समय भी उन्हें अच्छा इरेक्शन रहता है, लेकिन जब वो सेक्स करना चाहते हैं उस समय उनका इरेक्शन बिल्कुल ख़त्म हो जाता है, लूज हो जाता है। तो आपकी इस प्रॉब्लम के लिए मैं आपको बताऊंगा बेस्ट होम्योपैथिक दवाई। केवल दो दवाई आपको बताऊंगा। ये दवाई अगर आपको नींद में इरेक्शन रहता है और जब आप सेक्स करने का प्रयास करते हो उस समय इरेक्शन गायब हो जाता है, इस प्रॉब्लम के लिए बहुत ही बेस्ट काम करती है, बहुत ही अच्छा काम करती है। तो ये दोनों दवाई मैं आपको बताने जा रहा हूँ। इन दोनों के चित्र भी मैं आपको डिस्प्ले पर दिखा दूंगा। सबसे पहली दवाई है ओपियम। ओपियम हमें थर्टी पोटेंसी में यूज़ करनी है। पाँच पाँच बूंदे सुबह दोपहर शाम ओपियम को हम लेंगे तो हमारी ये प्रॉब्लम काफ़ी हद तक ठीक हो जाएगी। लेकिन अगर हम ओपियम के साथ साथ कैलेडियम थर्टी भी यूज़ करें, ओपियम थर्टी और कैलेडियम थर्टी, इन दोनों दवाइयों को हम साथ साथ इस्तेमाल करें तो हमें बहुत ही अच्छे रिजल्ट मिलते हैं। तो दोस्तों, अगर आप इन दोनों दवाइयों को लोगे तो जिस जिसको भी ये प्रॉब्लम है कि रात में नींद में इरेक्शन रहता है लेकिन जब वो जाग जाते हैं तो उनका इरेक्शन ख़त्म हो जाता है, तो ये दोनों दवाई आप लगातार पंद्रह से बीस दिन तक लें तो आपकी ये समस्या हमेशा के लिए ठीक हो जाएगी। और इन दोनों ही दवाइयों को आप होम्योपैथिक डॉक्टर से ले सकते हैं। ये कहीं पर भी किसी भी शहर में आपको मिल जाएगी। और आपको अगर इस प्रकार की प्रॉब्लम है तो लगातार पंद्रह से बीस दिन तक लीजिए और इन दवाइयों से आपकी ये प्रॉब्लम हमेशा हमेशा के लिए ठीक हो जाएगी। तो चलिए दोस्तों, आपके सवाल और डॉक्टर आशीष के जवाब के अगले एपिसोड में आपसे फिर से मुलाकात होगी एक नए सवाल के साथ। तब तक अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब कर ले और उसके साथ साथ बेल का आइकन ज़रूर दबाएं। सभी दर्शकों का मैं एक बार फिर से बहुत बहुत धन्यवाद करता हूं। सभी को मेरा नमस्कार।